अब हम एक थियोर्म देखते हैं इस त्राइंगल की सारे अंगल का साम 180 डिग्री होता है इसको हम प्रूफ करेंगे एक ट्राइंगल दिया है हमें PQR और अंगल 1, 2, 3 उस ट्राइंगल PQR के तीम अंगल से हैं हमें यह प्रूफ करना है कि अंगल 1 प्लस अंगल 2 प्लस अंगल 3 इस एक ट्राइंगल 3 इसके लिए हमने क्या कि एक लाइन X, P, Y, QR के पारलल बना ली थ्रूदी ऑपोजेट वर्टेक्स P P से होती हुए एक लाइन हमने QR के पारलल बना ली P, Q, R यह ट्राइंगल था और 1, 2, 3 यह इसके तीन अंगल थे हमने X, P, Y एक लाइन पारलल बना ली QR ठीक है अब X, P, Y एक लाइन है So therefore इसके यहां हमने 4 और 5 एक्स्ट्रा एंगल हमने इंक्लूद करती है So क्योंकि X, P, Y एक लाइन है तो 4 प्लस 1 प्लस 5 180 डिग्री हो गया लेकिन X, P, Y, QR के पारलल है और P, Q के भी पारलल है और P, Q और P, Y, P, Y, Transversal है So एंगल 4 और 2 एक्वल हो गए, एंगल 5 और 3 एक्वल हो गए क्योंकि यह और अल्टरनेट अंगल बना रहे You can see यहां पर एक Z बन रहा है तो 4 और 2 एक्वल हो गए यहां पर एक Z बन रहा है, sorry यह तो 5 और 3 एक्वल हो गए ठीक है, तो यह और अल्टरनेट अंगल हो गए अब 4 और 5 की वैली अगर हम फिर्स एक्वलिशन में सबसेट्यूट करेंगे तो आएगा 2 प्लस 1 प्लस 3 इस 180 विच इस 1 प्लस 2 प्लस 3 इस इपल टो 180 साइट क्यू आर को अगर हमने पॉइंट S तक इस तरीके से प्रड्यूस कर लिया तो P R S क्या हो गया, एक एक्स्टेर अंगल हो गया, P Q R का अब इसमें तो आपने देखा, तीनों आंगल का रसम गया, ठीक है? अब अगर हम S तक इसको प्रड्यूस कर दें, तो आंगल 4 जो है, वो एक एक्स्टेर अंगल है और अंगल 3 प्लस आंगल 4, 180 डिग्री होगा, क्योंकि एक लीनियर पेर बना रहे है और हमने उपर प्रूफ किया था कि 1, 2, 3 इक्वल टू 180 होता है, अंदर वाले तीनों आंगल का सम 180 डिग्री होता है तो पर्स और सेकिंड से अगर हम देखें, तो आंगल 4 इस इक्वल टू आगया हमारे पास 1 प्लस 2 तो इस रिजल्ट से हम एक और थेयोरम बना सकते हैं, कि एक ट्राइंगल की अगर एक साइटकॉम प्रडूस कर दें, तो जो एक्स्टीरियर अंगल बनता है, वो इंटीरियर ओपोजिट अंगल के सम के एक्वल होता है So, it is obvious from the above theorem, that an exterior angle of the triangle is greater than any of its interior opposite angle किसी भी अपने interior opposite angle से, exterior angle बड़ा होता है, और exterior angle का sum, interior opposite angles के, जो exterior angle की value होती है, वो interior opposite angles के sum के equal होती है